अगर आप कथा में जा रहे हो, आप कथा श्रवन करने बेठ रहे हो, आप टीवी चेनल के सामने भी बेठ कर कथा सुन रहे हो, आप मोबाइल पर भी अगर कथा का सुन रहे हो, और जिस भाव से आप कथा करवा रहे हो, सुन रहे हो, ये तुमारी चित्वर्ती में होना चाहि अगर पाप ज्यादा बड़ा होता तो कथां के पंडाल तक हम नहीं पहुझ पाते संकर की चुर में सुन पाते नाम जाप नहीं कर पाता है उसमन नहीं ठाहिए भलाओ उसका जिन्हों ने अमारि करी तो हम कथा में पहुंचे हैं बलाओ तु क्यों चंचुला अभी विके रही है मेर को लोगों ने खूब अब सब्सक्राइब कहीं माता हूं कि आदत रहती बात पक्ड़ के बिड़े सब ने दोका दिया सब एक भी अच्छा नहीं मिला में संसार मेरी तु जिंदगी वेका हमारी जीवन में दुखी दुख लिखा था हम घर पे थे तब भी भी दुखी थे हमारी मम्मी हमको जारा से मारती थी साधी हो गई घरे आगे ब्याव करके पती के लाग भूसे खा रहा है पी के आए खुब डालिया थे चोरा चोरी भी ऐसे पेदा हुए हमारे सम्मान में पुरी जिंदगी है ऐसी इत्ती रोरो के बोर पूरी जीवन ऐसा तब एसा बोले तो हमारे में के नहीं तू नहीं को जब पती जूता मार रहा था दंडे मार रहा था तुस्से निक कुछ बोलता नहीं है कुछ मत करती माला लेकर बैठ जाती बस बाल फोल के इत्ती बड़ इत्ती लग लगा जा और यसी आँख फार के देखती बस एक ही तो काम करना था बोल गलत है बस जब डंडा लेकर आ बस उत्ता में तरको मार देतो गारंटी तो बेट तो शरी एकी बार का बापणा नी सो जाए बिना रोती का तो गारंटी मारे बिना रोती का नी सो ये तो गारंटी और चोरा चोरी थारे उपर हावी हो तु नहीं बन जाए भजन में लिखा है आर्थी में तेरे भक्त जनन परमाता बीड पड़ी है भाड़ी और दान उदल पे पूट पड़ी मां को के सिर्षा चड़ जाए एक आज बार लाद धर के जिवान का पटक नीचे और लाद धर के बायां का बड़ी बिंदी लगा के तर देख नहीं का चोरा चोरी कभी जिन्दगी में थारे कुछ साथा अरेक शिव पुरान है